साल 2020 का ये पहला संडे है और ये संडे हम सब के लिए एक सौगात लेकर आया है। सौगात इसलिए क्योंकि हमारे श्रोतागण ज़्यादातर ये बोलते हैं कि भाई उनके अपने चहीते डॉक्टर, जी हाँ ठीक समझ रहे हैं आप, आपके अपने चहीते डॉक्टर डॉक्टर उमंग खन्ना जी को इस साल की शुरुआत में भी लेकर आए। तो देखिए हमारे श्रोतागण की फरमाइश सिर आंखों पर और उनके लिए ही, हम सब के लिए ही ये नए साल का पहला इतवार, पहला संडे हम अपने सभी श्रोतागण के लिए ही लेकर आए हैं, जिसमें आपके अपने चहेते डॉक्टर डॉक्टर उमंग खन्ना हमारे साथ हैं। तो दोस्तों, अगर आपको या आपसे संबंधित किसी भी व्यक्ति को सेहत से संबंधित कोई परेशानी है और अगर आप खुद कोई जानकारी चाहते हैं तो बेझिझक आप नंबर मिला सकते हैं। नंबर है शून्य पाँच दो दो चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन और आपके अपने चहेते डॉक्टर डॉक्टर उमंग खन्ना जी से बात कर सकते हैं। जो श्रोता हमारे साथ पहली बार जुड़ने जा रहे हैं, हम उनको बता दें कि डॉक्टर उमंग खन्ना हालांकि हमारे पूरे लखनऊ में इनका नाम ही काफ़ी है। ये न सिर्फ एक बहुत बड़े होम्योपैथिक चिकित्सक हैं, साथ ही साथ समाज के भी उत्थान करने वाले हैं, सामाजिक सुधारक है और समाज में लोगों में इनका बहुत बड़ा नाम है, क्योंकि ये हमेशा कि समाज के किसी भी तबके को कभी भी ज़रूरत हो तो बस एक नाम वो याद रख सकते हैं, डॉक्टर उमंग खन्ना। और डॉक्टर उमंग खन्ना जी हमारे साथ हैं। तो सर, सबसे पहले तो नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, और हमारे साथ ये जो नववर्ष 2020 का पहला इतवार जो आप हमें दे रहे हैं उसके लिए सर हम आपके शुक्रगुजार हैं।
हम शुक्रगुजार हैं आप लोगों के, आदरणीय श्री गांधी जी के, कि वो हर साल का पहला जो इतवार होता है वो हमको दे देते हैं।
जी।
हम शुक्रगुजार हैं आदरणीय गांधी जी के कि वो इतना वैल्यू वाला, अभी मैं आपके स्कूल आ रहा था स्टूडियो के लिए तो देखा बाहर मंत्र बज रहे हैं, कोई गुरुजी आए हुए हैं और तमाम स्टाफ और गार्जियंस आए हुए हैं और वहाँ यहाँ पर ओम और सरस्वती मंत्र का पाठ कर रहे हैं।
जी। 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 जी।
तो ऐसी वैल्यूज ही मुझे यहाँ खींचे आती हैं और मैं तमाम अपने सीएमएस के स्टाफ, सीएमएस के पदाधिकारी, सीएमएस के गार्जियंस और सीएमएस के बच्चे, सबका मैं अभिनंदन करता हूं और नव वर्ष के लिए आपके जीवन में और ज़्यादा फलीभूत हो इसकी दिल से शुभकामना देता हूं।
नववर्ष शुभ इसलिए एक तरह से हो सकता है कि अगर हर कोई व्यक्ति स्वस्थ रहे, और स्वस्थ रहेगा तो खुश रहेगा। अगर वो व्यक्ति और उसके साथ जो जुड़े हुए दूसरे व्यक्ति भी अगर स्वस्थ हो, पर स्वस्थ रहने का जो मूल मंत्र है वो आप अपने तरीके से बहुत अच्छे से समझाते हैं। तो सबसे पहले तो ये जो ठंड का मौसम है ये अपने साथ बहुत सारी बीमारियां भी लेकर आता है। अब सर्दी, खांसी, कफ, आंखें जुड़ जाना और बहुत बहुत तरीके की समस्या होती है। तो थोड़ा हम चाहेंगे कि आप हमें बताएं कि कौन-कौन सी परेशानी जिससे कि हमारे श्रोतागण उससे रिलेट कर पाए कि हाँ ये परेशानी तो हमें भी है। तो थोड़ा सा आप हमें ये बताइए कि कौन-कौन सी इस वक्त परेशानी वाकई में लोगों को होती है।
सबसे बड़ी परेशानी जो आम श्रोता अपने साथ जोड़ सकेगा वो कहेगा सर्दी और जुकाम और बुखार।
जी, बुखार।
सर्दी, जुकाम, बुखार, यही तीन परेशानियां हैं आपको।
जी।
और इसमें जो आपका बुखार वाला फैक्टर है वही आपकी परेशानी बताने का सबसे बढ़िया सूचक है, क्योंकि जब फीवर आता है तो आप व्यक्ति फीवर का कारण तलाशता है और जब उसका कारण तलाशता है तो उसके इलाज तक पहुंच जाता है।
जी। जी।
तो अगर आपके फीवर आ रहा है तो आप पहले सावधान हो जाएं, उसको आप कैटेगराइज कर, कर लें कि कौन सा बुखार आपको हो सकता है। मैं कुछ जिक्र करता हूँ कुछ सिम्टम्स का, आप लोग अपने में अगर किसी हमारे श्रोतागण को बुखार हो या परिवार में हो तो उसको जोड़ सकता है।
जी।
सबसे पहली चीज हो गई वायरल फीवर।
वायरल, हाँ।
वायरल फीवर एक बहुत ही कॉमन फीवर है, चार पाँच दिन के लिए आता है, थोड़ी तकलीफ आपको देता है, बॉडी एक होता है और फीवर बना रहता है।
जी।
अगर लगातार आपके फीवर बना है और साथ में आपको नज़ला जुकाम है तो समझ लीजिए आपको वायरल फीवर है। वायरल फीवर आप कुछ करें प्रयास या ना करें, पाँच चार पाँच दिन में ठीक हो जाएगा।
जी।
फिर आता है टाइफाइड।
टाइफाइड इस मौसम में भी बहुत ज़्यादा फैला हुआ है।
टाइफाइड बहुत फैला है, चिकन पॉक्स, मीजल्स बहुत फैला हुआ है, जबकि एक वक्त था जब कभी इतने विंटर्स में नहीं आता था, लेकिन हम अपने क्लिनिक पर देखते हैं बहुत मरीज आ रहे हैं।
जी। जी।
तो टाइफाइड अगर आपको है तो वो इस स्थिति में बुखार होगा कि बुखार आपको शाम को आता हो, सुबह दस ग्यारह बजे तक रहता हो और ग्यारह बजे के बाद उतर जाता हो।
जी।
फीवर आपका बहुत तेज होता हो, 103, 104 डिग्री तक होता हो, 103, 104 डिग्री तक होता हो और आपके पसीने में बदबू बहुत होती हो। तो अगर यह सिम्टम आप में हो तो आप एंटीबॉडी टेस्ट करा लें, आईजीजी आईजीई, आपको पता लग जाएगा विडाल टेस्ट से कि आपको टाइफाइड है कि नहीं, और अगर है तो कुशल चिकित्सक से तुरंत मिले।
जी। जी।
फिर आता है डेंगू का फीवर।
डेंगू, जी।
इस समय हालांकि डेंगू नहीं है, लेकिन आजकल मौसम का कोई भरोसा नहीं है।
भरोसा नहीं है, जी।
हो सकता है हमारे कुछ साउथ में रहने वाले लोग हों, मान लीजिए यहाँ पर थोड़ा मौसम ठंडा है अभी, डेंगू का मच्छर दिक्कत नहीं है, लेकिन जो साउथ के लोग या वहाँ के लोग यहाँ पे होंगे और कभी उनके परिवार में वहाँ पे लोग रहते होंगे तो उनको निश्चित तौर पे हो सकता है, क्योंकि वहाँ टेम्परेचर नॉर्मल है।
जी। जी।
तो डेंगू का फीवर बहुत हाई ग्रेड फीवर होता है, लगातार बना रहता है, आपके जॉइंट्स में पेन होता है और ख़ास बात होती है आँख के सॉकेट, आई बॉल के सॉकेट के पीछे पेन होता है।
जी।
इस तरह का अगर फीवर आपको हो तो वो डेंगू फीवर हो सकता है, आप तुरंत चिकित्सक से मिलें। तो इस तरह आप अपने बुखार को कैटेगराइज कर सकते हैं और ठीक कर सकते हैं अपने को।
जी। उसके बाद आता है सर्दी ज़ुकाम। अगर बुखार नहीं भी है तो आजकल के मौसम का जो ये सर्दी ज़ुकाम है ना, बहुत ज़िद्दी हो गया है। <laughs> पहले होता था कि हाँ नाक सुरसुर होती थी, गला बैठ जाता था, अब ये बहुत ज़्यादा ज़िद हो गया है, अंदर की तरफ वो अप जकड़ के रख देता है। कभी कान बंद, कभी आंखों से लगातार पानी गिरना, कभी मतलब बलगम निकलता भी नहीं है। इस टाइप की जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा आम हो गई है, क्योंकि पिछले सप्ताह भी जो प्रश्न आए थे ज़्यादातर इसी से रिलेटेड आए थे, हालांकि उनको वाजिब उत्तर नहीं मिला था। तो जिन श्रोताओं ने पिछली बार क्वेश्चन किया था तो हो सकता है उनको मिल जाए वाजिब उत्तर।
आपने बहुत सही बात उठाई मैडम, ये ज़िद्दी हो गया है, ज़िद्दी सेंस में हो गया है, ये आपकी एक भावना निकल के आ रही है जुकाम को लेकर, क्योंकि हम लोग की इम्यूनिटी, हम लोग जब भी जुकाम होता है हाई एंटीबायोटिक्स और हाई एंटीवायरल से उसको सप्रेस करते जाते हैं और हमारा बॉडी और ज़्यादा इम्यून उन ड्रग्स का होता जाता है और वो चीज़ को ख़त्म करने में और दिक्कत होती जाती है।
जी।
तो अगर किसी को जुकाम है तो
एक कॉलर जोड़ रहे हैं, चलिए जानते हैं उनकी क्या समस्या है। हेलो,
हेलो।
बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
नमस्कार, अपना नाम बताइए।
कपिल बोल रहे मेरा फोन लखनऊ से बात कर रहे हैं।
अच्छा आ, जी, अपना प्रश्न कीजिए और स्वागत है, नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।
आ, आपको भी सब सुनने वालों को भी।
जी, और डॉक्टर उमंग खन्ना जी हैं, उनसे आप क्या पूछना चाहेंगे, क्या सवाल है आपका?
ठंड से पूछना है वही मतलब सबको सबके सबको ठंड से बचना चाहिए और क्या है।
ठंड से बचना चाहिए।
और क्या सब और सब कहते तो आप अपना बच्चों और कहते सब कपड़े पहने रहो वरना नहीं अगर ठंड लग गई तो सब तो सब कुछ हो गया फिर।
<laughs> ठंड चली गई तो सब कुछ ठीक हो सकता है।
नहीं, इसमें वैसे ठंड से आपको बचना चाहिए और अपने शरीर को अंदर से इतना मजबूत करना चाहिए, इम्यूनिटी इतनी डेवलप करनी चाहिए कि आपके जुकाम हो ना।
ये तो हाँ। बिल्कुल।
मतलब आप जुकाम जाने का, आप सर्दी जाने का इंतजार क्यों करें? आप अपने शरीर को इतना मजबूत कर लें कि सर्दी में ही आप आनंद लें। सर्दी का मौसम भी एक आनंद है। आप सोचिए कि एक महीने बाद फिर इतनी गर्मी पड़ने लगेगी कि छह महीने सात महीना त्राही त्राही गर्मी से मच जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप
और सर और सर और सर ये भी है ठंडी में आप सेहत भी स्वस्थ मतलब बना भी सकते हो क्योंकि ठंडी में कुछ भी खाओगे आपका पेट खराब नहीं होगा।
हाँ बहुत अच्छी बात आपने कही और मैं आपको बताता हूँ कुछ बातें अपने तमाम श्रोताओं को कि वो सर्दी में जुकाम से जो भी मैडम ने सवाल उठाया था जुकाम का, इन्फ्लुएंजा का, तो जो है उससे कैसे बचें। आप अपने बॉडी को इम्यून करें और बॉडी इम्यून करने का हम आपको एक बड़ा अचूक नुस्खा अपने श्रोताओं को जी।
एक और कॉलर जोड़ रहे हैं। हेलो। हेलो।
जी नमस्कार।
बहुत बहुत स्वागत है और नववर्ष के पहले इतवार में आपसे बात हो रही है, इसीलिए आपको हैप्पी न्यू ईयर।
जी आपको भी और डॉक्टर साहब कौन से आए हुए हैं?
आपको आप आ, हमारा प्रोग्राम नहीं सुन रहे हैं?
जी दीदी परसों से हमें आपके प्रोग्राम सुनने को ही नहीं मिल रहे, प्रसारण ही नहीं आ रहा है हमारे साइड।
अच्छा, डॉक्टर उमंग खन्ना आपके अपने चहीते डॉक्टर उमंग खन्ना जी हैं।
जी तो उनको भी हम प्रणाम करते हैं, नमस्कार करते हैं और नौ वर्ष की शुभकामनाएं भी उन्हें देते हैं।
महेंद्र जी आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत साधुवाद नववर्ष का, आने वाला वर्ष आपका अच्छा हो।
जी।
जी आपका भी, हमारे डॉक्टर साहब का भी नौ वर्ष अच्छा हो ताकि वो हम श्रोताओं के लिए जानकारियां लाते रहें और देते रहें।
जी, और क्या पूछना चाहते हैं आप, क्या कहना चाहते हैं आप डॉक्टर उमंग खन्ना जी को, कहिए।
कॉल नहीं मेरी काटिएगा क्योंकि हमें मोबाइल पे ही जवाब सुनने हैं।
अच्छा, मैं नहीं फोन काटूंगी, आप हाँ बिल्कुल ठीक है, बताइए।
जी हमें तीन चार प्रश्न करने हैं, तो पहला प्रश्न हम ये करते हैं डॉक्टर साहब से
जी। जी।
कि जैसे कुछ बच्चे होते हैं कि जिनकी हाइट बिल्कुल भी नहीं बढ़ रही होती है, जैसे कि छः सात साल के हो गए हैं फिर भी उनकी हाइट नहीं बढ़ती, तो इसके विषय में डॉक्टर साहब का कुछ कहना हो तो हमें जरूर बताएं।
ठीक है, पहला प्रश्न का उत्तर पहले आप जान लीजिए।
हाँ महेंद्र भाई, हम आपको बहुत अच्छी बात बता रहे हैं। इसमें दो बातें हैं। पहले तो आप उस बच्चे के ये देख लें कि गले में कोई गिल्टियां तो नहीं है, कोई सिस्ट तो नहीं है। अगर गिल्टियां हैं तो आप एक डॉक्टर से तुरंत एक बार मिलके प्राइमरी कॉम्प्लेक्स और ट्यूबरकुलोसिस को रूल आउट करा लें। उसके बाद अगर आपका हाइट नहीं बढ़ रही है तो हम आपको एक बहुत अचूक दवा बता रहे हैं। दवा का नाम है ब्राइटा कार्बोनिकम या homeopathy की दवा है ब्राइटा कार्ब, या थर्टी पावर में आप दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें। आप देखेंगे कि छः महीने के अंदर आपके बच्चे की दिमागी तौर पे भी स्तर बढ़ने लगा और उसकी हाइट भी बढ़ने लगी। दूसरी बात पे आ जाते हैं घरेलू नुस्खे पे। आप दूध बच्चे को पिलाएं और दूध में आप क्या करें, एक गेहूं के दाने के बराबर चूना, वो चूना जो पाँच रुपए की डिबिया पान की दुकान पे मिलती है, लोटे में जो पन, जो पान बनाने वाले हैं वो लोटे में चूना रखे रहते हैं, उसको आप गेहूं के दाने के बराबर चूना, यानी बहुत ज़रा सा चूना, वह आप दूध में डाल के बच्चे को रोज पिलाएं। आप देखेंगे कि उसकी हाइट बहुत बढ़ने लगी और जो आप चाहते हैं वैसे ही उसकी हाइट और उसका जो ग्रोथ है वह हो गई।
जी, अब दूसरा प्रश्न।
जी दूसरा प्रश्न हम ये पूछना चाहते हैं कि कुछ लोग ऐसे भी हमने देखे हैं जो सोलह या अट्ठारह साल के हो गए हैं, लेकिन उनकी भी हाइट कोई विशेष तौर पर नहीं बढ़ी, इतनी बड़ी जैसे कि बारह तेरह साल की उम्र हो, इतनी हाइट है।
जी। जी।
इसके लिए मैं कहना चाहूँगा आपसे और तमाम अपने श्रोताओं से कि अगर 18 साल उम्र हो गई है तो आप किसी के बहकावे में ना आए, हाइट बढ़ने की उम्मीद को थोड़ा आप छोड़ दें। उसका मैं कारण भी बता रहा हूँ, ऐसा क्यों हो सकता है आपको मन में लगे कि डॉक्टर साहब ने इतनी फ्लैट बात कह दी, ऐसे बोल दिया। होता क्या है, जो आपका रेड बोन मैरो होता है, आपकी हड्डियों का जो बोन मैरो होता है जिसमें आरबीसी प्रोडक्शन होता है, वो 17, 16, 17, 18 साल के बाद येलो बोन मैरो में हो जाता है और उसमें आरबीसी प्रोडक्शन बंद हो जाता है। जब आपके किसी शरीर की ऑर्गेनेली में आरबीसी प्रोडक्शन बंद हो जाएगा तो फिर उसकी ग्रोथ कैसे होगी? तो अगर कोई 18 साल का हो गया है तो वो कोशिश कर ले।
जी।
देखिए मिरेकिल होते हैं, लेकिन मिरेकिल मिरेकिल ही होते हैं। आम तौर पे 18 साल के बाद हाइट बढ़ने की संभावना बहुत कम हो जाती है।
जी। आ, जी महेंद्र जी, अगला प्रश्न कुछ है आपका?
जी, अगला प्रश्न हमारा ये है, जैसे बच्चों को गर्म कपड़े पहना दिए जाते हैं तो उनको दाने निकल आते हैं, तो इसके लिए डॉक्टर साहब हमारे क्या कहना चाहेंगे?
जी। जी। आ, हाँ, दाने कैसे निकल आए तो?
हाँ, बहुत अच्छा महेंद्र भाई, बहुत अच्छा। आप जाड़े संबंधित सारे सवाल पूछ रहे हैं। <laughs> आ, अगर बच्चों के जैसे गर्म, बहुत गर्म कपड़े पहने उनके दाने निकलने लगे तो इसकी एक दवा आप homeopathy में नोट कर लें, वह है सल्फर। आप सल्फर वन एम की यानी सल्फर एक हज़ार पावर की केवल एक खुराक बच्चे को वीकली दे दें, यह दाने निकलना बिल्कुल बंद हो जाएंगे, उसकी इचिंग खुजली भी बंद हो जाएगी और वह अपने को स्वस्थ और कंफर्टेबल महसूस करेगा।
जी। जी।
और हमारा अगला प्रश्न है डॉक्टर साहब से कि जैसे कि ठंडियों में हाथ हाथ पैर सूज जाते हैं, तो इसके लिए डॉक्टर साहब हमें कौन सा उपचार बताएंगे, वो भी हम जानने के लिए बेताब हो रहे हैं।
जी। जी। जी।
बिल्कुल महेंद्र भाई, बिल्कुल इचिंग भी होती है, बिल्कुल बहुत सही सवाल है।
सूज जाते हैं और इचिंग भी होने लगती है, ये थोड़ा बता दीजिए।
ऐसा करीब दस पेशेंट रोज आता है जो यही बात कहता है। इसके लिए यह जो ब्लड होता है वो एक तरह से वेंस बहुत सर्दी में कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं, इस कारण यह सूजन आ जाती है। और इसके लिए एक दवा बहुत अच्छी है, बेलेडोना। अगर हमारे किसी भी माता बहन या परिवार में किसी के भी पैरों में खास तौर से लेडीज़ में आती है, सूजन आ रही है, तो बेलेडोना उनकी दवा है।
जी।
बेलेडोना 200 पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार एक हफ्ता ले लें, आपका सूजन भी पैर का ख़त्म हो जाएगा और यह सर्दी से जो आपके यहाँ सिम्टम उत्पन्न हुआ है यह भी ख़त्म हो जाएगा।
जी महेंद्र जी, और कोई प्रश्न?
जी, और जैसे कि कुछ लोग हाइट को बढ़ने के लिए अपना वो कहते हैं कि अगर हम बांस जो होता है, बांस का होता है, अगर उसको हम उबाल कर पीते हैं तो उससे भी हमारी हाइट बढ़ती है, तो क्या ये अंधविश्वास है या फिर इसमें कोई थोड़ी सच्चाई है?
ये तो मुझे पता ही नहीं था कि बांस को उबाल, बांस की चीज़ों को अगर उबाल करके भाई जी जी।
पानी पानी लोग पीने को बताते हैं।
नहीं, बांस का पानी कहीं ना कहीं लाभ देता है।
अच्छा।
हाँ, ये हम तमाम श्रोताओं को बनाना बताना चाहेंगे, बांस का पानी कहीं ना कहीं लाभ देता है, क्योंकि देखिए मुझे इस बात के बहुत ज़्यादा इसका साइंटिफिक उसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं ये कहूँगा कि कुदरत से रिलेशन में अगर आप देखें तो बांस उसके सिंक्रोनाइजेशन में है।
हम्म।
बांस टॉल होता है, आप बांस के साथ एक वर्ड जोड़ेंगे टॉल, तो कोई भी चीज़ जिसकी कैफियत इस तरह की होती है वो कहीं ना कहीं कुछ फर्क डालने में अवश्य सक्षम है।
जी। हाँ, लंबा। जी। जी।
और अगर हम इसके साइंटिफिक बात पे अब आ जाएं तो इसमें कैल्शियम पेक्टेट, जो इसका सेल वॉल्स होती हैं उसमें कैल्शियम पेक्टेट जो दो सेल्स को आपस में जोड़ता है, उसके बीच में एक कैल्शियम पेक्टेट नाम का कंपाउंड होता है, वह अधिक पाया जाता है।
अच्छा। जी, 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 जी।
तो वह एक संभावित रीजन हो सकता है जो महेंद्र भाई ये कह रहे हैं कि बांस से हाइट बढ़ सकती है।
जी। जी महेंद्र जी, आ, सारे सारे प्रश्नों के उत्तर मिल गए आपको?
जी। और डॉक्टर साहब से ये भी कहना चाहेंगे कि इनका मोबाइल नंबर जो है अगर हम इनसे मिलना चाहें तो उस पर संपर्क कर सकते हैं कॉल करके?
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
निश्चित रूप से आपके साथ हम हमेशा संपर्क में हैं। मैडम अभी आपको नंबर बता देंगी।
जी, और
और
जी, तो इतनी सारी जानकारी देने के लिए आपको और डॉक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने डॉक्टर साहब को आमंत्रण किया।
जी बताइए। जी।
सभी लोग अपना ख्याल रखें ठंड में, यही हम कहना चाहेंगे।
जी। महेंद्र
बहुत समय आपका लिया।
अरे मैं मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा महेंद्र जी, अभी आपको हम जाने नहीं देंगे।
महेंद्र जी, महेंद्र जी, हाँ सुनिए। हाँ, एक मिनट सुन लीजिए पूरी बात।
<laughs> एक बात, आ, आ, आप जाड़े में बीमार ही ना पड़े, इसके लिए मैं बहुत अचूक नुस्खा अपने श्रोताओं को आपको मैडम के माध्यम से बताना चाहूँगा।
जी, और पहले नोट नोट कर लीजिए
जी।
आप
डॉक्टर उमंग खन्ना जी का नंबर।
जी, नंबर तो हमारे पास है, वो है चौरानबे तीन सौ अस्सी सात सौ छियासी तीन सौ अस्सी।
तो
चौरानवे पंद्रह nine four nine four one five seven eight six three eight zero, चौरानवे पंद्रह सात सौ छियासी तीन सौ अस्सी।
चौरानवे पंद्रह, हाँ।
जी।
इनको याद है। जी।
अगर आपको बीमार महेंद्र जी नहीं पड़ना है तो आप एक रात में मून मिल्क पीना शुरू करें।
सुन लीजिए, देखिए।
देखिए ये सब हम लोगों के पाँच हजार साल पुराने नुस्खे हैं, लेकिन अंग्रेज अब इसको जो है अपनी भाषा में ढाल के और थोड़ा इसको प्रोफेशनल बना रहे हैं। मैं आपको मून मिल्क की सलाह दे रहा हूँ। अब आपका अगला सवाल होगा मून मिल्क साहब क्या होता है?
हाँ।
मून मिल्क का मतलब जैसे बता रहा है कि चंद्रमा के टाइम पे पिया जाता है, तो जब मून निकलता है रात में, तो रात में आप दूध, दूध में थोड़ी दालचीनी पाउडर,
जी।
जी।
थोड़ी सी हल्दी और शहद, सिर्फ ये तीन चीजें डाल के पी लें, आपको पूरे जाड़े नजला होगा ही नहीं।
जी। जी।
वाह।
जी।
जी।
दालचीनी, शहद, हल्दी, ये गुनगुना गुनगुना दूध आप रोज रात में एक गिलास पी लें, तो आप पाएंगे, आप देखेंगे कि आपको कितना लाभ हुआ।
गुनगुना पानी, गुनगुना दूध।
आपको नज़ला जुकाम होगा ही नहीं, आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। जब आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी तो आपको जुकाम होगा ही नहीं, क्योंकि अगर जुकाम हो गया तो पाँच छः दिन वो रहेगा ज़रूर, चाहे आप कुछ कर लें, क्योंकि वायरस से होता है, इन्फ्लुएंजा वायरस होता है, तो यह जुकाम आपको होगा ज़रूर।
जी।
तो इसके बचने का सबसे अच्छा उपाय जो हमने आपको बताया वही है, और अगर आपको यह हो जाए तो उसकी तमाम दवाएं हैं।
जी।
जी सर जी सर जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। जी बताइए।
कह रहे हैं कि ये भी अगर इस पर भी प्रकाश डाल दें कि जैसे पैकेटों में तो मिल यानी कि दूध आता है
<laughs> जी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो उसमें कुछ खराबियाँ भी होती हैं तो हम अच्छे और बुरे की पहचान कैसे करें कि मिलावटी कौन होता है और कौन नहीं मिलावट वाला होता है?
दूध दूध दूध।
देखिए महेंद्र जी, इसके लिए तो एक ही का, एक ही काम आप कर सकते हैं कि आप कोई गौशाला ढूंढें और वहाँ पे जाके अपने सामने दूध लें, क्योंकि अब कहीं-कहीं हालात से समझौता होता है।
जी।
अब हालात अगर ऐसे हैं कि भाई दूध आपको नहीं मिल रहा, पैकेट वाला ही चाहिए, तो पैकेट वाला लें। उसकी अच्छाई बुराई की बात आई तो यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा, बहुत सारे ब्रांड इधर चल गए।
ज़रूर। जी।
देखिए, आप जो पुराने ब्रांड हैं, जो इनका नाम है, आप उन्हीं का दूध लें। हॉकर अपने कमीशन के लिए दो पैसे ज़्यादा के लिए आपको वो दूध की क्वालिटी देता है जो कि ऑथेंटिक नहीं है।
जी।
एटलीस्ट जो बड़ी कंपनियां होती हैं, इनका एक सिस्टम होता है काम का, इनके एम्प्लॉय हर लेवल पे होते हैं जो चीज़ों को मॉनिटर करते हैं।
बिल्कुल। महेंद्र जी, और बाकी बहुत सारे लोगों के फ़ोन आ रहे हैं, तो अगर आपको
जी दीदी तो प्रसारण अच्छा करवाने की हमें कोशिश करिएगा हम सुन नहीं पा रहे हैं ठीक है?
मैं कोशिश करूंगी और शाम को ये वाला प्रोग्राम आप सुनने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है? हम पूरी कोशिश करेंगे कि आप हाँ ओके, नववर्ष की एक बार फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं।
ठीक है ओके बाय बाय इतनी जानकारी देने के लिए।
तो महेंद्र, एक और कॉलर जुड़ रहे हैं, उनसे भी बात करते हैं।
हेलो।
हेलो हेलो।
हाँ आवाज़ नहीं आ रही थी फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया था।
अच्छा, आ, आपका नाम आ, क्या नाम है आपका? आपने मुझे बताया था, मैं भूल गई। जी कपिल जी, जी कपिल, क्या पूछना चाहते हैं आप, बताइए।
कपिल कपिल। जी कहना पहली बात तो ये पहली बात तो ये कहना चाहते हैं हम और पहली बार हमारा फ़ोन लगा है इसमें इस सीमित कमेटी रेडियो में।
पहली बार आपका फोन लगा है, बहुत बहुत आपको धन्यवाद कि आपने फोन किया है जी, और हमारा हमारे से बात भी हो रही है आपकी, ऐसे ही जुड़े रहिएगा जी कपिल जी।
हाँ। तो हाँ अब सुन सुनते तो हैं खैर ये राउंडिंग जब आता है तो सुनते हैं और बा, बाकी ये जो आचार्य जी है तो उ, उ, उनका नंबर एक बार आपने दिया था तो वो हमको खैर मालूम है उनसे कभी कभार बात हुआ करती है।
और ये डॉक्टर साहब जो है, डॉक्टर उमंग खन्ना जी, इनका नंबर है कि नहीं आपके पास?
आ, ये ये तो है नहीं मतलब याद कर लेते हैं हमको दिखता नहीं ना दृष्टिहीन है।
अच्छा, आपको याद, ठीक है ठीक है ठीक है, आप बिल्कुल आप याद कर लीजिए। देखिए है चौरानवे
हाँ।
पंद्रह
चौरानवे पंद्रह
जी सात सौ छियासी
सात सौ छियासी
तीन सौ अस्सी।
तीन सौ अस्सी।
हाँ, ये याद कर लीजिएगा, डॉक्टर उमंग खन्ना जी होम्योपैथिक के बहुत बड़े चिकित्सक हैं अपने लखनऊ के, वो हमारे साथ हैं।
ठीक ठीक हाँ जी चौरानवे चौरानवे पंद्रह सात सौ छियासी तीन सौ
जी। अस्सी। अरे वाह, आपको तो याद हो गया। जी आ, क्या कहना चाहते हैं आप बताइए अब।
जी बस ये ये कहना चाहते थे कि इस, इस ठंड से बचे रहो खान पान का ध्यान रखो।
बिल्कुल, वो डॉक्टर साहब बहुत सारी बातें बता रहे हैं, आप बाद वाले प्रसारण में उसको सुनिएगा, अपनी आवाज में सुनिएगा, ठीक है?
एक कपिल जी आप और बात जोड़िएगा इसमें।
कपिल कपिल जी, कपिल जी सुनिए, डॉक्टर उमंग खन्ना क्या बोल रहे हैं।
कपिल जी ए, एक बात आप और जोड़िएगा। पहले तो आपको धन्यवाद कि आप सीएमएस कम्युनिटी रेडियो 90.4 मेगाहर्ट्ज़ के जिस जिसके पास इतने फेथफुल श्रोता हों तो ये देख कर ही मन आनंदित हो जाता है, जिसमें आप जैसे लोग हैं जो पूरा फॉलो करते हैं, जो कोई आता है यहाँ पर एक्सपर्ट। आप जायफल का इस्तेमाल करें। अगर सर्दी है तो केवल एक चीज़ आपको जो और बचा सकती है सर्दी से, आपके एक दिन के बच्चे को भी बचा सकती है, वो है जायफल।
जायफल
आप ज़रा सा जायफल रगड़ के उसको दूध या किसी माध्यम से ले लें और किसी बच्चे को सर्दी है तो उसको जायफल दे दें। अगर बहुत छोटा बच्चा है तो उसके नाभि में अम्लाइकस के आसपास जायफल को और सीने पे मल दें। आप देखेंगे उसकी सर्दी बिल्कुल छूमंतर हो गई। तो इस सर्दी से बचने के लिए आप जायफल को अपना जो है माध्यम बना सकते हैं।
जी जी।
जी Kapil, thank you so much call करने के लिए। ऐसे ही जुड़े रहिएगा, अपना प्रोग्राम सुनिएगा बाद वाले प्रसारण में, ठीक है?
म, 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 जी मतलब ये एक अगर मांसाहारी के लिए ये भी है कि देसी अंडा अगर बच्चों को खिलाओ तो तो भी सर्दी गैस।
हाँ, देसी अंडा भी एक जिसकी तासीर गर्म हो, बिल्कुल देसी अंडा बच्चों को दिया जा सकता है, बच्चों को जायफल दिया जा सकता है, बच्चों को
जो मांसाहारी है हम्म। जी।
जी।
लौंग लौंग काली मिर्च इस तरह के जो गरम मसाले होते हैं, जिनका नाम है गरम मसाला है, तो वो गरम तासीर की चीज़ें दी जा सकती हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद कपिल जी। जी, कुछ और पूछना है?
जी बहुत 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 धन्यवाद।
Thank you.
और तुलसा जी उन, उनको उनको गाना मतलब ज़्यादा सुनाते हो वो वो नहीं सुनाते उनके लिए?
अरे हम सुनाएंगे, सुनाएंगे बिल्कुल, ठीक है, सुनाएंगे जरूर। हाँ, thank you, okay okay, thank you.
चलो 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 ठीक।
जिन श्रोताओं ने अपना रेडियो सेट अभी अभी ट्यून इन किया है उनकी जानकारी के लिए बता दें कि नब्बे दशमलव चार सिटी मॉन्टेसरी स्कूल सामुदायिक रेडियो स्टेशन पर कार्यक्रम चल रहा है सजीव फोन इन सेहत की बात डॉक्टर के साथ। और आज इस कार्यक्रम में हम लेकर आए हैं डॉक्टर उमंग खन्ना जी को, जो कि होम्योपैथिक चिकित्सक हैं अपने शहर लखनऊ के, साथ ही साथ सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं और हमारे साथ अभी आधे घंटे और रहेंगे। अगर आप इनसे प्रश्न पूछना चाहते हैं इस मौसम में अगर कोई भी परेशानी है उसके संबंध में तो आप फ़ोन करके पूछ सकते हैं। इस कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए नंबर नोट कर लीजिए, शून्य पाँच दो दो चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन चार एक एक तीन तीन पाँच एक। इस नंबर पर फ़ोन मिला करके डॉक्टर उमंग खन्ना जी से बात कर सकते हैं। डॉक्टर उमंग, अभी एक श्रोतागण हमसे पूछे थे कि अगर वो आपसे मिलना चाहे तो क्या कर सकते हैं? फ़ोन नंबर उनके पास है, लेकिन एक उनमें एक है कि अरे इतने बड़े डॉक्टर हैं, पता नहीं मेरा फ़ोन उठाएंगे या नहीं, उनसे हम मिल पाएंगे या नहीं, एक झिझक भी रहती है। देखिए महेंद्र जी ने भी फ़ोन किया, उनको नंबर आपका पूरा याद है।
आ, हम लोग देखिए मैम आदरणीय श्री जगदीश गांधी जी के फॉलोअर हैं। हम लोग बहुत सिंपल लोग हैं। हम जैसे आपसे बात कर रहे हैं ऐसे ही हम हैं जैसा आप हमें सुन रहे होंगे। ये नंबर बहुत सहज है, आप जब भी कॉल करेंगे चौरानवे पंद्रह सात सौ छियासी तीन सौ अस्सी, nine four one five seven eight six three eight zero, कोई ना कोई उस फ़ोन को पिक करेगा और आपसे बहुत इज्जत से बात करेगा, आपकी पूरी बात सुनेगा और बात हम तक पहुंचा देगा। तो अगर आपके मन में कोई भी इच्छा हो, इस प्रोग्राम के माध्यम से इच्छा हो, मैं तो चाहूँगा आप अपनी इच्छा इसी वक्त पैदा करिए ताकि और श्रोता भी सुन ले और, और कभी आपको बाद में कुछ याद आए तो आप इस फ़ोन नंबर पे कॉल कर सकते हैं।
जी। <laughs> बिल्कुल।
और उससे क्लिनिक, हमारा क्लिनिक जो है वो नादान महल रोड नक्खास पर है, आप उस पर आ सकते हैं।
आपका क्लिनिक, आपका क्लिनिक के बारे में।
और हमारा एक यूट्यूब चैनल है डॉक्टर उमंग खन्ना के नाम से, उसमें लगभग मैं कोशिश है कि हर मर्ज की दवाएं आपके सामने क्लिक पर आ जाएं, ऑथेंटिक दवाएं विद सिम्टम। तो आपका एक यूट्यूब चैनल है, आप जैसे साथी उस पर जुड़े हैं, आप डॉक्टर उमंग खन्ना यूट्यूब पे टाइप करें D R U M A N G K H A double N A, आप हमको अपने सामने पाएंगे।
अरे वाह, तो जान लिया दोस्तों आपने, डॉक्टर उमंग खन्ना जी से आप भी जुड़ सकते हैं। आपके अपने चहेते डॉक्टर डॉक्टर उमंग खन्ना जी हमारे साथ हैं। इनसे बात करने के लिए नंबर मिला सकते हैं शून्य पाँच दो दो चार सौ ग्यारह तैंतीस इक्यावन। डॉक्टर साहब, अभी थोड़ी देर पहले महेंद्र से बात हुई, उससे पहले जो दूसरे हमारे श्रोता थे वो भी बात किए थे। मेरी बात रह गई थी कि भाई अगर सर्दी जुकाम इतना ज़्यादा आजकल ढीठ हो गया है और कान बंद, आंखों से पानी आना, ऐसे में मतलब जुकाम समझ में आ रहा है, निकल नहीं रहा है, ऐसे में क्या करें?
इसके लिए अगर जुकाम आपके हो गया है तो आप ये मान लें मैम कि वायरल इन्फेक्शन हो गया है।
वायरल इन्फेक्शन है जी।
हाँ, और वायरस, वायरल इन्फेक्शन की दवाएं जो मेन चिकित्सा विधि होती है उसमें कम होती हैं। अगर वायरल हो गया है तो homeopathy आपके लिए बेस्ट है, आप वो करें।
अच्छा, बिल्कुल।
अब इसमें हम लोग चार पांच सिम्टम की बात कर लेते हैं।
जी। जी।
पहला मैम ने उठाया कि पानी ऐसी नाक बह रही है।
हाँ।
अगर हमारा कोई श्रोतागण है जिसको नज़ला हुआ है, जिसके बच्चे को परिवार में नज़ला हुआ है, उसकी पानी ऐसी नाक बह रही है, तो इसको ठीक करने की दो होम्योपैथिक दवाएं हैं।
जी।
पहली दवा है एलियम सीपा और दूसरी दवा है यूफ्रेसिया।
एलियम सीपा उस स्थिति में आपका पानी ऐसे नज़ला को ठीक करने की सबसे अच्छी दवा है जब आपके जो नाक और नाक से पानी आ रहा हो उसमें जलन ना हो।
जी।
और अगर आपसे नाक से जो पानी आ रहा है उसमें जलन है तो यूफ्रेसिया सबसे अच्छी दवा है। तो ये दोनों सिम्टम में से जो आपके हो, आप थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें, आपका नज़ला रुक जाएगा।
जी।
फिर आता है इसमें कान बंद होना। अगर आपका नज़ला है और कान बंद हो गया है, नज़ला तो ठीक हो गया है लेकिन कान बंद है, तो इसको ठीक करने की homeopathy में सबसे कारगर दवा है डलका मारा।
जी। डलका मारा।
हाँ, डलका मारा दो सौ पावर।
ये डालते हैं, खा, खाते हैं, क्या है मतलब?
नहीं, बस इसका डलका मारा आप किसी मेडिकल स्टोर पे चले जाएं, वो दस रुपए की आपको दो ग्राम दवा बना देगा शुगर पिल्स में।
जी।
उसकी चरचर गोली आप दिन में चार बार ले लें, एक या दो दिन में आपका कान भी खुल जाएगा और आप अपने को सहज महसूस करने लगेंगे।
इसी के साथ एक और रहता है सर दर्द, माइग्रेन, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है।
हाँ बिल्कुल, अगर आपके यहाँ पे यूस्टेशियन ट्यूब ब्लॉक हुआ तो आपके दिमाग में स्ट्रेस हुआ, माइग्रेन तनाव के कारण होता है।
जी। जी।
वह तनाव चाहे आपका सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस का हो, चाहे वो आपके जुकाम का तनाव हो, चाहे वो आपके टेंशन का तनाव हो।
जी। जी। टेंशन भी हो, हाँ।
तो अगर आपके टेंशन का तनाव है, मैं थोड़ा सा डिटेल में जा रहा हूँ क्योंकि जिस श्रोता को जो है वो पकड़ लेगा बात को।
प्लीज़, हाँ, ज़रूर जाइए। जी।
तो अगर उसके टेंशन से हो रहा है तो उसकी दवा एकोनाइट है। माइग्रेन हो रहा है तो एकोनाइट है, आप एकोनाइट थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें, आपका माइग्रेन ठीक हो जाएगा। अगर आपको नज़ले से माइग्रेन हो रहा है तो आपकी दवा है स्टिक्टा पल्मोनेरिया।
जी।
स्टिक्टा पल्मोनेरिया थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में आप तीन बार ले लें, आपका सारा नज़ला बह जाएगा और जब नज़ला बह जाएगा तो आपका माइग्रेन खत्म हो जाएगा। और ओवरऑल माइग्रेन को ठीक करने की, कि आपको कारण भी नहीं पता है लेकिन सर में दर्द हो रहा है या उठता रहता है, हर हफ्ते में एक बार माइग्रेन हो जाता है, तो उस स्थिति में आपकी एक बहुत कारगर दवा है और वह है स्पाइजीलिया।
जी।
स्पाइजीलिया थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें।
स्पाइजिलिया। जी।
ये रामबाण है, वैसा रामबाण जो आपके माइग्रेन को तुरंत ठीक कर देगा, आपको वैसोग्रेन या अन्य जो ब्रूफिन आपको खानी पड़ती है उनसे आपको बचा लेगा।
जी। जी। जो श्रोतागण अभी सुन रहे हैं ना, वो सोच रहे होंगे कि इतनी कठिन जो दवाई के नाम है वो कैसे याद रखें, तो वो लोग आप लोग अपने जो मोबाइल में अगर आप सुन रहे हैं तो उतना रिकॉर्ड कर ले, क्योंकि कई बार हमारे श्रोतागण बताते हैं कि हमने रिकॉर्ड कर लिया था, जो डॉक्टर ने बताया था वो हमने अपने मोबाइल पे रिकॉर्ड कर लिया था, तो वो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। इसी के साथ एक और चीज़ें आ जाती हैं, वॉमिटिंग और उल्टी, मतलब उल्टी दस्त होना, कोल्ड डायरिया आप कह सकते हो, इसी के साथ ही एक चीज़ है।
बिल्कुल हाँ, बिल्कुल, ये बहुत बड़ी बात है।
जी।
ये जो मैडम आपने सवाल उठाया, बहुत अच्छा सवाल उठाया है। जिस परिवार में किसी बच्चे को कोल्ड डायरिया हो जाता है, सर्दी लगती है, और सर्दी आजकल
बच्चों को ही नहीं बड़ों को भी होते हैं ये।
बड़ों को भी होता है, और ख़ास तौर से बच्चे, क्योंकि बच्चे जल्दी कोल्ड को कैच कर देते हैं, बच्चों की इम्यूनिटी थोड़ी सी, तो तो जो है अब आजकल नए साल पे लोग बाहर गए मनाने के लिए, और मैं देखता हूँ लोग तमाम सोशल मीडिया पे फोटो बर्फ़ के साथ जो है फोटो <laughs> छोटे-छोटे बच्चों की डालते, और अगर आपको कोल्ड डायरिया हो जाता, वो एक समस्या है।
जी। हाँ। जी।
तो सबसे पहले तो बच्चों को सर्दी से बचाएँ और अगर बच्चे को 25 से 30 से 40 पतली पानी ऐसी पॉटी आना शुरू हो गई है तो पहले ही दिन, पहले ही दिन आप तुरंत ओ आर एस को शुरू करें।
जी। जी।
सबसे बड़ी चीज़, तीन चम्मच एक लीटर पानी में डाल दें और वह पानी बच्चे को दिन भर पिलाएं ताकि उसको ड्रिप लगने की नौबत ना आए।
जी। जी।
दूसरी चीज़, उसको जो है तुरंत कुशल चिकित्सक से मिलें और homeopathy में इसकी बहुत अच्छी दवा है, क्योंकि एलोपैथी में कोल्ड डायरिया की दवा बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये वायरस होता है और आप परेशान ना हो, इसको रिजॉल्व होने में चार से पाँच दिन लगेंगे ज़रूर।
जी।
जैसे बच्चे को एक दो तीन दिन पॉटी आ जाए, बच्चा थोड़ा झटक जाए, तो आप परेशान ना हो, आप उसको फ्लूइड देते रहें, उबले पानी में ओ आर एस डाल के उसको तैयार करके वह देते रहें।
अच्छा। जी।
और इसकी दवा आती है कैमोमिला 200 पावर में, आप कैमोमिला 200 और काली कार्ब 30 पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार दे सकते हैं।
कालिका। जी।
आप देखेंगे कि उसका कोल्ड डायरिया कंट्रोल हो गया।
अच्छा, और जो बड़ों को अगर ये परेशानी होती है, जैसे वृद्धों को भी हमने देखा है कि
बड़, बड़ों को होती है तो, तो भी उनके लिए, वृद्धों के लिए इसमें एक दवा और जुड़ जाती है, वह है आर्सेनिक एल्बम।
जी।
यानी अगर वृद्धों को कोल्ड डायरिया है तो नेट्रम कार्ब हो गई, काली कार्ब हो गई, आर्सेनिक एल्बम हो गई, और तीसरी दवा जो होती है वो फास्फोरस हो गई। फास्फोरस वीकली ले ले और आर्सेनिक और आ, काली कार्ब आप दो दो बूंद दिन में तीन बार ले ले, आप देखेंगे आपका कोल्ड डायरिया ठीक हो गया।
फास्फोरस। जी, अब पेट में भी दर्द होने लगता है, शायद वो सर्दी।
जी हाँ, पेट में अगर आपके पेट में ऐठन और मरोड़ हो रही है सर्दी लगने के कारण, तो उसकी homeopathy में बहुत अच्छी दवा है।
जी।
दवा का नाम है कोलोसिंथ।
कोलोसिंथ।
कोलोसिंथ थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले ले। जब आपके पेट में मरोड़ हो रही हो वो आपको झुकने पे आपको आराम मिलता हो, जब आप थोड़ा सा झुक जाते हो पेट पकड़ के तो आपको रिलीफ आता हो, तो वह स्थिति होती है कोलोसिंथ मेडिसिन की।
जी आ, इस मौसम में बहुत ज़्यादा ये अलाव वगैरह जला करके रखते हैं कई लोग अपने घर पे, हीटर, ब्लोअर, इन सब चीज़ों को भी जला करके रखते हैं। इनके साइड इफ़ेक्ट्स भी तो होते होंगे ना?
ब्लोअर, देखिए ब्लोअर का साइड इफेक्ट होता है डिहाइड्रेशन। ब्लोअर आपके बॉडी को डिहाइड्रेट करता है, यानी पानी आपके शरीर से खींचता है, आपकी स्किन को ड्राई करता है। तो अगर आप थोड़ा सा कष्ट कर सकें तो सबसे अच्छा होता है अपना कोयला जो होता है, और कोयला बहुत वो भी नहीं करता, बहुत धुआं नहीं करता।
अच्छा। जी। जी, जी।
एक बार कोयला जल जाता है उसके बाद आप कमरे में रख सकते हैं।
जी।
बच्चों के लिए थोड़ा अनसेफ है, जिसके घर में छोटा बच्चा है परिवार में, उसके लिए थोड़ी दिक्कत है, तो उसके लिए वो जो ट्यूब वाला हीटर आजकल चले वो बेटर ऑप्शन है।
हाँ, हाँ। अच्छा।
मतलब अगर हम कैटेगराइज करें आपकी बात के सवाल की भावना को समझते हुए कि सबसे अच्छा होता है कि कोयला या लकड़ी को आप जला लें।
जी, जी, बिल्कुल। कोयला। जी।
अगर वो नहीं हो सकता क्योंकि घर में छोटे बच्चे या समय का अभाव है, तो वो जो ट्यूब वाले हीटर आते हैं वो बुजुर्ग व्यक्ति के पास लगा दे, वो उसको धीरे धीरे हीट देता रहेगा।
जी।
और तीसरे स्टैंडर्ड पेस में आता है, यानी सी ग्रेड में आता है हॉट विंड ब्लोअर जिसकी की बात हो रही है।
बात हो रही है, हाँ, लेकिन ये पानी खींचता है।
बल्कि हाँ बल्कि ये फोर्थ है। थर्ड आ गया आपका हीटर, जो रॉड वाला हीटर होता है, वो फिर वो फिर भी अच्छा है।
जी।
और फोर्थ पे आ गया ब्लोअर, क्योंकि जो हीटर होता है, हीटर आपको लोकलाइज तरह से हीट देता है, यानी कि आपको बॉडी के केवल एक्सटर्नल पार्ट में हीट दे रहा है।
जी। जी।
और आप जब हीटर के संपर्क से थोड़ा हटते हैं तो आप ठंडी हवा भी ले लेते हैं, लेकिन ब्लोअर ऐसी चीज़ होती है जो पूरे कमरे को इतना गर्म कर देता है कि फिर वो आपके जो अंदर का इम्यून सिस्टम है वही उसके लिए ओवर रिएक्टिव हो जाता है।
जी। जी, ये तो बहुत अच्छी बात आपने बताई है क्योंकि ये बात तो भाई एक डॉक्टर से अगर हम पूछते तो जनरली कह डॉक्टर कहते हैं कि अरे ये इसका कैसे जवाब दे कि ब्लोअर है, लेकिन आपके पास जैसे कि हम बार-बार कहते हैं कि आपके पास हर एक बात का जवाब ज़रूर है। एक चीज़ हम और जानना चाहेंगे क्योंकि वो मैं अपने आप को उससे रिलेट करके देखती हूँ तो कहते हैं कि कई बार घर पे कहते हैं कि रोज़ ना नहाओ सर्दी में, और अगर कोई घर से निकल रहा है, जैसे मेरी मैं अगर निकलती हूँ, मम्मी कहती है नहीं नहीं नहा कर निकलो, बाहर ठंडी हवा है, तुमको ठंड लग जाएगी, नहा कर मत निकलो, आज कल कल नहा लेना, आज बहुत ठंड है। ये टाइप की जो चीज़ें हैं उससे कैसे, मतलब वो सही है, गलत है, या मैं रोज़ नहाती हूँ वो गलत करती हूँ, या मम्मी की बात ना मान करके गलती करती हूँ, ये आप हमें बताइए।
कहीं कहीं पे कुछ चीज़ें अच्छाई के लिए होती, चाहे वो बड़ों की कभी ना मानी जाए, और वो वो उनको भी सच पता है, लेकिन वो आपसे मोहब्बत करती है, माँ होती है जो एक बच्चे को माँ से बढ़िया साथी कोई नहीं होता, तो वो care होने के कारण कभी कभी हम बच्चों को ओवर रिस्पॉन्सिव, जैसे बच्चे को पढ़ाई का टाइम है लेकिन हम देख रहे हैं वो बहुत देर से बैठा है, बेटा सो जाओ बहुत थक गए होगे, तो कहीं कहीं हम लोग लीनियंट हो जाते हैं, वही बात है।
जी। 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 हाँ, बिल्कुल।
नहाने की बात जहाँ तक है, आपने बात कही तो आपकी बात से मुझे एक फेसबुक की पोस्ट याद आई, कभी मैंने देखी थी, उसमें हमने देखा था, बड़ी वायरल हुई थी वो, एक साधु है वो वहाँ केदारनाथ जी की तरफ या कहीं पर है, और वो बर्फ तोड़ के उसके नीचे पानी निकाल के उससे नहा रहा है।
बिल्कुल। अच्छा।
तो ये क्या दर्शाता है?
हाँ।
ये दर्शाता है कि हमारी बॉडी की जो रेजिस्टिविटी, जो हमारी इच्छा शक्ति है, उस स्तर तक है, लेकिन हम उसको गिराते गिराते इतना नीचे ले आते हैं कि भैया आप दो दिन ना ना हो, बहुत ठंडक है।
हम्म। हाँ।
और इससे हम अपने शरीर का नुकसान करते हैं, हम अपनी इच्छा शक्ति का नुकसान करते हैं, अपनी विल पावर का नुकसान करते हैं, अपने शरीर का जो नियम है इकोसिस्टम है उसका नुकसान करते हैं। तो मैं कहूँगा अवश्य रोज नहाना चाहिए और बहुत गर्म पानी से नहीं नहाना चाहिए। अगर जितने गर्म पानी से आप नहाएंगे आपकी स्किन ड्राई होती जाएगी और आप परेशान होते जाएंगे। तो नहाना भी अवश्य चाहिए और बहुत ही मध्यम, मतलब रूम टेम्परेचर के पानी से नहाना चाहिए, वो ठंडा ना हो। मानते हैं टंकी का पानी है ठंडा, और जिनके घर बोरिंग लगी है, मैं तो कहूँगा थोड़ी सी हिम्मत करें और बोरिंग के पानी थोड़ा गर्म होता है, अर्थ के नीचे से फ्रेश वाटर आता है, जिस समय बोरिंग का स्विच ऑन करें, जो डायरेक्ट फ्लो आ रहा हो उस पानी से नहा ले।
जी। जी, जी, जी। अच्छा, तो ये इस बात का भी तो जवाब डॉक्टर साहब आपने हमें दे दिया। अब हम बात करते हैं फिर से स्वास्थ्य से रिलेटेड जो बात है, इस मौसम में हमने देखा है कि जिनको अ, महिलाएं जो 30-40 के उम्र के हो जाती हैं, उनको अर्थराइटिस वाली जो प्रॉब्लम होती है इस मौसम में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। सुबह उठ करके उनके मुट्ठी नहीं बंद होते हैं, पैर नहीं चलता है, घुटने और भी ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा समस्या हो जाती है। पहले तो बताइए इस मौसम में क्यों होती है और उसके बाद अगर होती भी है तो उससे वो क्या कैसे निपटे?
जी, बहुत अच्छा सवाल आपने उठाया। ये सब समस्याएं जो हर दूसरा व्यक्ति फेस कर रहा होगा, जो ये प्रोग्राम सुन रहा है या जो ये प्रोग्राम नहीं सुन रहा है।
जी।
आर्थराइटिस होती क्या है?
जी।
आर्थराइटिस होती है आपके जोड़ों की सूजन।
जी।
अब जोड़ों में सूजन तभी ज़्यादा आएगी जब सर्दी होगी, जब पैर में सूजन आ सकती है तो जोड़ों में भी सूजन आ सकती है।
जोड़ों में भी आएगी, हाँ।
तो आर्थराइटिस निश्चित रूप से सर्दी में बढ़ता है और हमारी माताएं बहनें बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं। इसके लिए जो सबसे पहले तो उपाय की बात है, तो उपाय आप सर्दी से बचें।
सर्दी से पहले तो बचें।
दूसरी चीज़, गर्म चीज़ों का सेवन करें, जैसे हमने बताया जावित्री, जायफल, काली मिर्च, लौंग, इस तरह गर्म मसाले की चीज़ें खाएं ताकि आपके बॉडी में हीट रहे।
जी, गरम मसाले सारे। और गरम पानी का सेवन?
गर्म पानी का सेवन तो गुनगुने पानी का ही करना चाहिए। मेरे यहाँ मैं देखता हूँ क्लिनिक पे बड़े बड़े जो लोग आते हैं, जो मतलब अगर मैं एक व्यक्ति की बात करूँ, आदरणीय श्री भगवती सिंह जी मान लीजिए आए, उनकी एज भगवान उनको और लंबी उम्र दे, इस समय उनकी उम्र अबाउट नाइन्टी ईयर्स है और अभी भी वो पॉलिटिकली सोशली एक्टिव हैं।
जी। जी। जी।
तो उनका आदमी अपने साथ, जब मैं उनको पानी उनके सामने प्रस्तुत करता हूँ तो उनका आदमी गर्म थर्मस में पानी लेके साथ चल रहा होता है, वो वही गर्म पानी उनको पिलाता है।
जी। जी।
तो fitness का एक राज है गुनगुना पानी, और सुबह खाली पेट एक गिलास पानी अवश्य पीना चाहिए और तांबे के बर्तन में पीना चाहिए।
जी। तांबे के बर्तन में।
और यहाँ पे मैं एक विषय को और जोड़ देता हूँ कि आपके पास ये जो जाड़े के तीन महीने होते हैं, ये हार्ट को डिटॉक्स करने के, आपका जो हार्ट होता है उसको डिटॉक्सिफाई करने के सबसे सुनहरे तीन मौके होते हैं, क्योंकि इसमें आप दूध और अश्वगंधा पाउडर ले सकते हैं।
बिल्कुल। अच्छा।
अगर आपने तीन महीना नवंबर, दिसंबर, जनवरी, जनवरी अभी बाकी हमारे दर्शक श्रोता नोट कर लें, नवंबर, दिसंबर, जनवरी अश्वगंधा पाउडर के साथ दूध ले लिया तो आपका दूध, आपका जो वो है हार्ट, वो पूरे साल के लिए डिटॉक्सिफाई हो जाएगा।
जी। जी।
तो एक तो आप इसको
अश्वगंधा कितना लेना चाहिए उसमें?
एक चौथाई चम्मच, ये इतने पावरफुल हर्ब्स होते हैं मैम कि इनको बहुत कम लेना चाहिए और बहुत सावधानी से लेना चाहिए।
जी।
जैसे लहसुन है, हींग है, कुछ लोगों की आदत होती है दाल में हींग ही हींग डाले हुए, ये सब बहुत पावरफुल परजेटिव्स होते हैं, तो इनका इस्तेमाल आप बहुत ज़्यादा ना करें।
जी। हाँ। अच्छा।
ये बड़ी मेडिसिनल वैल्यू होती है इनकी, लेकिन ये बहुत स्ट्रांग परजेटिव्स होते हैं, कहीं ना कहीं आपके नर्वस सिस्टम को डीरेंज भी करते हैं। आपको सुन के अजीब लग रहा हो, लेकिन
हाँ, बिल्कुल, मुझे भी थोड़ा-सा अ
लेकिन अगर आप मेरी बात को थोड़ा सा गैर गौर से सोचें तो आप पाएंगे। आप सोचिए कि लहसुन कितना, एक लहसुन कटता है पूरे घर में महक आती है।
जी।
ज़रा सी हींग आप डाल दीजिए, जो प्योर हींग होती है, अगर आप इतनी सी एक चूरा भर की डाल दीजिए तो पूरा घर उससे महकने लगता है। तो इतने स्ट्रांग परगेटिव्स अब जब आपके बॉडी में जाते हैं तो ये डिस्टर्बेंस भी पैदा करते हैं, तो आपको ये चीज़ें कम लेनी चाहिए।
जी।
और जहाँ तक आर्थराइटिस की बात है हो रही थी, तो आर्थराइटिस निश्चित रूप से एक तकलीफ़ है, लेकिन इसकी दवाएं भी हैं। मैं एक दवा बताना चाहूँगा, इस प्रोग्राम को कॉम्प्लिकेटेड ना करूं तो ना हमारे श्रोता भी कहेंगे कि जो है, तो रस्टॉक्स एक दवा का नाम मैं लेना चाहूँ, रक्स टॉक्सीडेंड्रॉन, और दूसरी दवा का नाम लेना चाहूँगा कोल्चिकम।
बिल्कुल। कोलचिकम।
कोल्चिकम अभी मैम ने सवाल उठाया कि सुबह उठते तो मुट्ठी बंद होने में दिक्कत होती है, तो उस कैफियत की यानी स्मॉल जॉइंट्स में सूजन की, छोटे जोड़ों में सूजन की सबसे अच्छी दवा कोल्चिकम ऑटमनेल थर्टी है।
मुट्ठी बंद, हाँ।
आप कोल्चिकम थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें, आप देखेंगे एक हफ्ते के अंदर आपकी मुट्ठी बंद होना आराम से शुरू हो गई। और दूसरी दवा हो गई बड़े जोड़ों की, कोल्चिकम हो गई छोटे जोड़ों की। आपके बड़े जोड़ों में सूजन है, घुटने में बहुत दर्द है और चलने से आपको आराम मिलता है, लेकिन बैठने से तकलीफ बढ़ती है। जब सुबह पहला कदम ज़मीन पर रखते हैं तो बहुत दर्द होता है, तो अगर वह स्थिति हो तो उसको ठीक करने की दवा रस्टॉक्सीडेंड्रॉन है।
जी।
रस्टॉक्स वन एम पावर में दो दो बूंद आप दिन में तीन बार ले लें, आप पाएंगे कि आपको लाभ मिल गया।
जी।
और
ये हाँ बिल्कुल, बात अपनी पूरी कीजिए।
ए, एक मैम तीसरी दवा इसकी है कि जब उठते हैं पैर ज़मीन पे रखते हैं तो एड़ी में बहुत तेज़ दर्द होता है।
जी।
एक ये भी सवाल इसमें आएगा भी कि हमारे श्रोता के, तो इसकी दवा है रूटा ग्रेवुलेंस।
हाँ।
रूटा 200 पावर में दो दो बूंद आप दिन में तीन बार ले लें। एक हफ्ते में आप देखेंगे कि आपके जो पैर के तलवे की हड्डी है, जो पैर ज़मीन पे रखने पे आपके दर्द होने लगता है, वह दर्द भी खत्म हो गया।
जी।
तो आप कोल्चिकम, रस्टॉक्स, और रस्टॉक्स अभी हमने बताया कि चलने से आपको आराम मिलता है और बैठने उठने से आपको तकलीफ होती है तो दवा रस्टॉक्स है, और चलने से अगर तकलीफ बढ़ती है तो दवा ब्राइनिया एल्बा है।
जी। जी। ब्राइनिया एल्बा, अच्छा,
हाँ, या थर्टी पावर में ब्राइनिया दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें। उन माताओं बहनों के लिए दोनों साथ में ले लें, बिल्कुल ली जा सकती है, तो आपके मन में कोई डिफ्रेंसिएशन की इच्छा ही नहीं रहेगी।
ये साथ में ली जा सकती है? हाँ।
तो ब्राइनिया का काम होता है कि जैसे जीना चढ़ने पे बहुत तकलीफ होने लगी, जीना नहीं चढ़ पा रहे हैं, स्टेयर्स नहीं क्लाइंब कर पा रहे हैं, तो दवा आपकी ब्राइनिया है।
जी।
और अगर आप आराम करने पे तकलीफ बढ़ती है तो दवा रस्टॉक्स है।
पर इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए, क्योंकि होम्योपैथिक दवाओं क्या लेने में एक बार ये रहता है कि आधे घंटे पहले कुछ ना खाएं और आधे घंटे बाद कुछ ना खाएं।
बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना चाहिए अगर आप चाहते हैं कि होम्योपैथिक दवा वाकई में फ़ायदा करे। बादी वादी का तो चक्कर आजकल नहीं रहता ना कि कई बार कहते हैं कि अरहर की दाल ना लो, कोई कहता है बैगन ना लो।
कोई कोई नहीं। सब सब लीजिए, सब कुछ अच्छा है, वो जो आपका पेट डाइजेस्ट कर पाए। देखिए, लोग हमसे पूछते हैं, क्लिनिक आते हैं मरीज, उनका एक सवाल हर मरीज का होता है कि डॉक्टर साहब क्या खाएं जो हमारे कब्जियत ना हो खास तौर से।
जी। हाँ।
तो मैं यही कहता हूं कि आप वो सब खाइए जिससे आपके कब्जियत ना हो। मैं फिर से बात, वो मुझसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब क्या खाएं जो कब्जियत ना हो।
जी।
हम कहते हैं आप वो सब खाइए जिससे आपको कब्जियत ना होती, होती हो।
हाँ।
तो जिससे आपको तकलीफ ना हो वो आप सब खाएं। बॉडी तुरंत रेजिस्ट कर देता है उन चीज़ों को जो आपके शरीर के लिए नुकसानदेह। अब आप उस कुदरत के इशारे को समझ पाएं या ना समझ पाएं, वो आपकी इच्छा है,
बिल्कुल, बिल्कुल। उसे पता चल जाता है कि हाँ, ये हमने खा लिया है तो ये प्रॉब्लम हो गई है।
उससे पता चल जाता है। और एक और विषय मैं श्रोता को बोल दूं, अभी रह गया, नज़ले का। नज़ले में जो है, जो बात हुई माइग्रेन की हुई थी, तो नज़ला जो आपके है, इसमें एक चीज़ आती है साइनस।
जी। जी। साइनस वाली प्रॉब्लम, हाँ।
बहुत मरीज साइनस से भी जाड़े में परेशान रहते हैं, विंटर्स में साइनस से बहुत परेशान रहते हैं। तो अगर किसी
हम तो देखते हैं ये 3 महीने हो सकता है कई लोगों के सिर्फ जुकाम जाए जाता ही नहीं है।
जाए ना, छींकते रहते हैं, जुकाम बना रहता है और जिस करवट लेटते हैं उधर नाक बंद हो जाती है और आपके सर के आगे के फ्रंटल हेडेक और जॉ लाइन पर आंख के नीचे दर्द होता है।
जी। नाक बंद हो जाती है। जी।
तो अगर यह सिम्टम हो तो आप समझ लें आपको साइनस है। और इसकी एक दवा मैं आपको केवल बताऊंगा और वह है काली बाइक्रोम। आप काली बाइक्रोम थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें, आपका साइनस पूरा तीन महीने के लिए पूरा जाड़े भर मैनेज हो जाएगा और आपको कहीं ना कहीं ये cure भी करेगा। जब गर्मी आएगी तो आपको साइनस का एहसास ही नहीं होगा, वो ठीक हो चुका होगा।
काली बाइक्रम और साइनस की प्रॉब्लम इस ही इन्हीं सब में ज़्यादा रहता है।
बिल्कुल जहाँ चेंज ऑफ वेदर होता है, हम लोग गर्म कमरे से बाहर गए तो छींकें आने लगी, तो काली बाइक्रोम उसकी ड्रग ऑफ द चॉइस है।
जी।
और छींकें अगर बहुत ज़्यादा आ रही हैं तो उसकी दवा अमोनियम कार्बोनिकम है, अमोनियम कार्ब थर्टी।
जी। जी।
और अगर आपकी नाक जिस करवट लेट रहे हैं उधर की नाक बंद हो रही है तो उसकी दवा T M V thirty, Teucrium marum verum thirty. यह इन सारी दवाओं को आप दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें, आप देखेंगे आपका साइनस बिल्कुल ठीक हो गया।
जी। एक प्रश्न उसमें रह गया था, हम आर्थराइटिस की बात कर रहे थे, जिसमें आपने कहा था मुट्ठियाँ बंद नहीं होती है या चलने में प्रॉब्लम या चलने में मतलब एक पहला कदम रखने में ये प्रॉब्लम थी।
हाँ।
दो चीज़ें और जोड़ना चाहेंगे उसी में, कमर दर्द वाला एक लगता है कि चीख पड़ गई कि क्या हो गया, और गर्दन अकड़ना, ये हमने बहुत ज़्यादा देखा है।
हाँ। और बिल्कुल
हालांकि कहीं ना कहीं अपनी ही तरफ से कोई परेशान मतलब प्रॉब्लम होती होगी, डूज एंड डोंट्स की अगर बात करें तो अपनी तरफ से ही किसी ने कोई गलती की होगी तभी ऐसा हुआ होगा बॉडी पोस्चर में।
बिल्कुल हम आपको कमर का दर्द एक बहुत बड़ी समस्या है।
जी।
कमर के दर्द का दो कारण हो सकता है। पहला कारण हो सकता है सैक्रोइलियाइटिस।
ये क्या है?
ये जिन हमारे श्रोताओं को होगा उसको जान रहे होंगे, आपके कूल्हे की हड्डी में तीन बोन्स होती हैं, सैक्रम, इलियम, जुजनम।
<laughs> जी।
तो सैक्रम और इलियम जो बोन होती है इसके बीच इस जोड़ में कॉमनली सूजन आ जाती है और इसको इसको कहते हैं सैक्रोइलियाटिस।
जी। जी।
यह जाड़े में ज़्यादा बढ़ता है। और एक चीज़ और मैम इसमें हम जोड़ दें, वह है साइटिका। मेडिकल साइंस इतनी गहरी चीज़ है क्योंकि जब आपके कूल्हे में सूजन आई, जब आपके जोड़ में कमर में सूजन आई, तो आपकी साइटिक नर्व दबने लगी जो पैर के पीछे की तरफ नीचे तक जाती है।
साइटिका हाँ। हाँ।
तो अगर पैर में आपको करंट ऐसा एहसास होता है।
जी। हाँ, हाँ, हाँ।
अब मैं आपको इसकी दवा बता देता हूँ और
अ, श्रोतागण नोट कर लीजिए ये दवा।
नोट कर लीजिए, ये आपको जाड़ा हो या गर्मी ये तकलीफ हो सकती है, जाड़े में ज़्यादा होती है। और उसमें एक चीज़ को लूप में हम लोग और लेते हैं, वह है पीठ का दर्द।
पीठ का दर्द, हाँ।
क्योंकि पीठ में दर्द हुआ या कूल्हे में दर्द हुआ तो साइटिका हुई। तो अगर आपके बैक पेन हो रहा है, सर्दी में ज़्यादा हो रहा है, तो इसको ठीक करने की homeopathy में बहुत अच्छी दवा है एस्क्यूलस हिप्पोकैस्टम।
जी।
एस्क्यूलस थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें, आपको बैक पेन में बहुत आराम मिल जाएगा। फिर आती कूल्हे की हड्डी का दर्द। कूल्हे की हड्डी में अगर आपके कमर में दर्द है तो उसकी दवा है रूटा।
जी। रूटा।
रूटा 200 पावर में, 200 पावर में आप दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें। और अगर कोई हमारी माता बहन हो जिनको ल्यूकोरिया के भी साथ में शिकायत हो तो साथ में वो एलुमिना जोड़ लें, क्योंकि जब ल्यूकोरिया की शिकायत होती है, सफ़ेद पानी की शिकायत होती है, तो भी आपके कमर में दर्द बढ़ता है। तो उसकी दवा एलुमिना है, एलुमिना 200 पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें।
अच्छा।
यानी रूटा आपकी मेन दवा है जो आपके कमर दर्द के लिए कारगर है।
जी।
साथ में आप एस्कुलस को भी जोड़ सकते हैं।
जी।
फिर ये अगर आपके कूल्हे में दर्द है तो आपकी साइटिक नर्व दबने लगी, साइटिका हो गया जो कि बाई तरफ ज़्यादा होता है। तो अगर आपके लेफ्ट साइडेड साइटिका है, लेफ्ट पैर में आपके तीर ऐसा दर्द, करंट ऐसा दर्द पैर में नीचे की तरफ उतर रहा है, तो उसकी एक दवा है बहुत बढ़िया, वह है कोलोसिंथ।
कोलोसिंथ, अच्छा।
कोलोसिंथ थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार ले ले, आपका साइटिका छूमंतर हो जाएगा। और अगर आपके राइट साइडेड साइटिका यानी राइट राइट पैर में साइटिका है तो आप कोलोसिंथ और ग्नेफेलियम यह दोनों दवा थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें।
जी। जी।
आप देखेंगे कि आपका कमर का दर्द भी सही हो गया, आपका साइटिका भी सही हो गया, आपका बैक पेन भी सही हो गया और आपके जाड़े अच्छे जैसे गुलाबी गुलाबी जाड़े बीतने लगे जो लोग कहते हैं।
अच्छे कटे आएँगे। गर्दन भी अकड़ जाती है। कभी-कभी कैसे बैठे हैं, एक तो मुझे लगता है इतनी जाड़े में ज़्यादातर लोग जो अ, एज वाले होते हैं वो एक जगह बैठे ही रहते हैं।
हाँ
कभी अ, तकिया इधर-उधर कर लिया या गर्दन ऐसे कर लिया, एक ही पोस्चर में बैठे रहते हैं। उससे भी शायद प्रॉब्लम होती होगी।
बिल्कुल होती है, इसीलिए कहा जाता है थोड़ा चलते फिरते और यहाँ पे मैं एक बात और अपने श्रोताओं को बताना चाहूँगा कि अगर बैठने की बात आती है तो फिर एक पाइल्स भी समस्या आती है।
चलते-फिरते रहे, हाँ। पाइल्स की।
तो जो लोग हमारे, जो लोग क्या सभी लोग जीवन में काम कर रहे हैं तो कुर्सी पे बहुत देर ना बैठे, किसी ना किसी बहाने से हर आधे घंटे पंद्रह बीस मिनट पच्चीस मिनट में
एजेड हाँ, हाँ। कुर्सी रज़ाई में के अंदर से नहीं निकलते हैं।
लो, लोगों से जो है मिलने मिलाने अपनी कुर्सी छोड़ के दफ्तर में जाते रहे। मिलने से प्रेम बढ़ता है, बातचीत से नई आइडिया दिमाग में आते हैं।
हाँ। जी।
और जो आ, तो पाइल्स हो गया वो उसकी बात बाद। अब जो गर्दन के दर्द के अकड़न स्टिफनेस की दवा है, इसकी दवा आ, पहली तो रस्टॉक्स हो गई, जो कि हमने पहले भी बताया कि चलने से आराम मिलता है, मतलब जब गर्दन को आपने थोड़ी देर हिलाया तो गर्दन आराम से चलने लगी।
जी, गर्दन गर्दन अकड़। हाँ। वही आपने बताया था, हाँ। हाँ।
और गर्दन में दर्द की सबसे प्रीमियम दवा है सिमिसिफ्यूगा।
अच्छा।
सिमिसिफ्यूगा अगर किसी के हमारी जो है श्रोता के गर्दन में दर्द हो रहा है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस जिसे हम कह सकते हैं, तो उनके लिए लैकनेंथस और सिमिसिफ्यूगा या 200 पावर में आप दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें, आप देखेंगे कि आपका गर्दन का दर्द भी ठीक हो गया और आप भी ठीक हो गए।
जी जी। जी, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान और सेक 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 से आराम।
बिल्कुल सिकाई हीट अपने बॉडी को जितनी प्रोवाइड करें अच्छा है, ब्लोअर वाली हीट नहीं, कोई सिर्फ उस लोकल एरिया को हीट जहां पे आपके तकलीफ है।
जी, अब आ, वो बात आप कह रहे थे पाइल्स वाली, क्योंकि जी।
हाँ, पाइल्स को भी इसमें जोड़ लेना चाहिए क्योंकि विंटर्स में हम लोग खूब हैवी फूड्स खाते हैं और पाइल्स की शिकायत रहती है, और गर्म खाना जो लोग हमारे नॉन वेजिटेरियंस आती हैं वो नॉन वेज का ज़्यादा उपयोग सर्दी में करते हैं, तो उनके पाइल्स की तकलीफ होती है, शुरू हो जाती है या बढ़ जाती है।
हम्म।
तो इसको ठीक करने की बहुत अच्छी दवा पाइल्स। पहले हम आपको ये भी बता दें होता क्या है, क्योंकि क्या है चीज़ें आप जानोगे तो आप उसके लिए फिर उपाय खुद भी ढूंढ सकते हो।
बिल्कुल, होता क्या है? जी।
पाइल्स आपका होता है जब आपका रेक्टम यानी कि जो आपकी आंत होती है, बड़ी आंत होती है, उसका जो लास्ट पार्ट होता है उसको रेक्टम कहते हैं। जब इस रेक्टम में वेंस में सूजन आ जाती है, एक गुच्छा ऐसा बन जाता है, इसको पाइल्स कहते हैं। तो ये वेंस होती हैं जो स्वेल्ड होती हैं। अब आपके कॉन्स्टिपेशन रहा, आपने बहुत हैवी फूड खाया, कॉन्स्टिपेशन रहा, तो यह वेंस आपके स्वेल होती रही या बढ़ती गई, यही स्थिति को पाइल्स कहते हैं।
जी।
अगर आपके पाइल्स है तो इसकी दवा है homeopathy में, इसकी सबसे प्रीमियम दवा है सल्फर।
सल्फर।
जो हमारे homeopathy के जानकार श्रोता सुन रहे होंगे वो जानते होंगे इस बात को। सल्फर पाइल्स की बहुत अच्छी दवा है, वन एम यानी एक हज़ार पावर में वीकली ले लें, और साथ में नक्स वोमिका और रेटेनिया, यह दो दवा थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लें, आप देखेंगे आप ठीक हो गए।
जी।
और एक चीज़ का पाइल्स के मरीज सावधानी रखें, रात का खाना जल्दी और हल्का, dinner as light as possible,
जी। और जल्दी, as early as possible, मतलब आठ बजे तक किसी भी तरीके से।
as early as possible, आठ बजे तक खाना खा ले।
हाँ।
ये हम सबके धर्म में भी लिखा है, चाहे इस्लाम धर्म हो उसमें लिखा है कि दो नमाज़ों के बीच में शाम को खाना खा लेना चाहिए।
जी।
अपने यहाँ हिंदू धर्म में भी लिखा है कि जो है आपको खाना जल्दी खा लेना चाहिए। जैन धर्म तो सूरज डूबने से पहले ही खा लेते हैं।
जैन धर्म, हाँ।
तो हर हर कोई अच्छा इशारा करता है, हम उसको कितना समझ पाते हैं ये हमारे इंटरप्रिटेशन की बात है।
कल्चर ही बदल गया है हालांकि। अब दो तीन प्रश्न मुझे और पूछने हैं, हालांकि सिर्फ और सिर्फ चार मिनट बचा है, पता नहीं उन प्रश्नों का उत्तर मिल पाएगा नहीं, क्योंकि ये हमारे श्रोतागण के प्रश्न हैं जो कि पिछले कई प्रोग्राम में पूछे जा रहे हैं, उनका आंसर नहीं मिला है। पहली चीज़ एनीमिया, बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है लड़के और लड़कियों दोनों को ही। एनीमिया से क्या करे, किस तरीके से एनीमिक होने से बचाए अपने आप को, और अगर एनीमिक है तो ऐसा क्या करें?
देखिए, अगर साथियों अनीमिया से आपको बचना है और अनीमिया नहीं भी है तो आपको वैसा बना रहना है तो आपको लाइफ फूड्स के कंसेप्ट पे आना पड़ेगा। लाइफ फूड्स क्या होते हैं?
जी।
लाइफ फूड्स होते हैं वो जो आप पौधे को काट दे, फसल से काट दे, तब भी उनमें ग्रोथ हो। अब ऐसे कौन से पौधे?
अच्छा।
आप स्प्राउट्स, चना, चना, दालें, इन सबको आप जब अंकुरित कर देते हैं, जब आप इसको रख देते हैं किसी गीले कपड़े में भिगोने के, एक दिन भिगोने के बाद अगले दिन गीले कपड़े में रख देते हो, यहाँ अंकुरित होगी, इनकी ग्रोथ बढ़ती रहती है।
स्प्राउट्स, हाँ। जी।
यही होते हैं लाइफ फूड्स।
जी।
तो ये बर्गर कल्चर से अगर आप हटेंगे और आप लाइफ फूड्स के कल्चर पे आएंगे तो आपका अनीमिया स्वतः ही दूर हो जाएगा। और किसी को, हमारे श्रोता को सीवियर अनीमिया, अनीमिया मतलब हीमोग्लोबिन जिनका कम है, मान लो पाँच छः किसी महिला को है तो उनको चार दिन में अनीमिया बढ़ाने की दवा homeopathy में लेसाइथिन है।
खून की कमी।
आप लेसाइथिन थर्टी, हाँ, लेसाइथिन थ्री एक्स पावर में आप जो है दो दो गोली दिन में तीन बार ले ले।
लसाइथिन।
चार दिन के अंदर आपकी जो आरबीसी प्रोडक्शन की प्रीकर्सर स्टेज रेटिकुलोसाइट फॉर्मेशन होता है वह चार दिन के अंदर हो जाएगा, यानी चार दिन के अंदर आपका आरबीसी प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा।
लड़के लड़कियों दोनों को ही,
दोनों ही इसका जो है लाभ ले सकते हैं। बहुत अच्छी दवा है और लाइफ फूड्स पर आइए।
वाह, मैं तो पूछ सोच रही थी कि ये इसका जवाब पता नहीं हमें दो तीन मिनट में मिल पाएगा या नहीं, तो आपने वो भी आंसर दे दिया। एक और प्रश्न है, सिर्फ दो मिनट बाकी है, पता नहीं उसका आंसर <laughs> या तो आ, सफेद दाग, सफेद दाग हो जाते हैं।
ये सफेद दाग यानी बिटिलागो यानी ल्यूकोडर्मा, ये एक ही चीज है।
जी।
पहले अपने श्रोताओं को ये बता दे, श्रोता बिटिलागो और ल्यूकोडर्मा में ही भटकते रहते हैं।
बिल्कुल।
सफेद दाग एक चीज है, ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है, थोड़ा जटिल रोग है, homeopathy में इसकी दवाएं हैं और बहुत अच्छी दवाएं हैं।
जी।
मैं दो दवाओं का नाम भी लेना चाहूँगा, हालांकि एक एक्सपर्ट, पहली दवा बैसिलिनम है, जिसको भी सफ़ेद दाग हो हमारे श्रोता को, वो बैसिलिनम वन एम की एक खुराक वीकली ले सकता है।
जी।
इसके अलावा आर्सेनिक सल्फ्लेमम और सोरेलिया कॉर, दो उसकी प्रीमियम दवाएं, थर्टी पावर में दो दो बूंद दिन में तीन बार लेके आप सफ़ेद दाग को रोक सकते हैं। बाकी किसी कुशल चिकित्सक से मिलके आप इसका पूरा केस देकर इसकी दवा करें। लेकिन ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, लगाने से इसमें कुछ नहीं होगा, जो भी होगा अंदर दवा खाने से ही ठीक होगा।
अंदर दवा खाने से ही ठीक होगा। बहुत अच्छे से आपने हमारे सारे प्रश्नों के उत्तर दे दिए। सच में हम जो कहते हैं ना कि कोई भी मर्ज हो उसका अगर उत्तर चाहिए तो डॉक्टर उमंग खन्ना जी से ही संपर्क करें। डॉक्टर साहब, चलते चलते हमारे श्रोताओं को अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने का कोई गुरु मंत्र दे दीजिए।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपने मैडम प्रोग्राम में सबसे आखिर के लिए सवाल रखा था, बहुत अच्छा। बीमारी हो ही ना, prevention is better than cure, वो सबसे अच्छी चीज है।
जी।
और मैं आपको बता रहा हूँ, रात में अपने घर में एक रिवाज शुरू कर दीजिए, कल्चर शुरू कर दीजिए मून मिल्क का। मून मिल्क यानी कि दूध, उसमें दालचीनी, उसमें हल्दी और उसमें शहद, इसको गर्म दूध आप रात में पीना शुरू कर दीजिए। आप देखेंगे कि आपके नज़ला होगा ही नहीं और आपके इम्यूनिटी बहुत अच्छी रहेगी और आप अपने को स्वस्थ पाएंगे।
जी।
अपनी मेहनत का पैसा आपको डॉक्टरों को जाके नहीं देना पड़ेगा।
डॉक्टर साहब, आज जो ये पूरा प्रोग्राम रहा है एक घंटे का, उसमें बहुत जल्दी जल्दी आपने एक तरीके से पूरे साल भर में कैसे स्वस्थ रहे।
ये ये इस थीम पर है मैडम कि हम गिनीज बुक रिकॉर्ड होल्डर, हम दुनिया के सबसे बड़े स्कूल के श्रोताओं के बीच में बैठे, तो क्योंकि श्रोता ज़्यादा है, समस्या ज़्यादा है, तो श्रोताओं को क्लब करके गांधी जी ने जो ये गुलदस्ता तैयार करा है, इसमें हम लोग अपने इस हवन में हम भी अपनी एक आहुति दे सके, यह उसी के लिए प्रयास था।
जी। जी। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर उमंग खन्ना, हम तहे दिल से आपके आभारी हैं और नव वर्ष की एक बार फिर से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं।
बहुत बहुत शुभकामनाएं। और एक बात मैं छोटी सी और अपने श्रोताओं से कहना चाहूँगा कि आप हम लोगों के साथ जुड़िए।
बिल्कुल बिल्कुल जरूर कहिए।
हमारा एक यूट्यूब चैनल है जिसमें डॉक्टर उमंग खन्ना उसका नाम है। यूट्यूब पर आप D R U M N G K H A double N A type कर दीजिए, उसमें आपको हर मर्ज का, हर रोग का घरेलू उपचार और होम्योपैथिक इलाज, उपचार सब कुछ आपको उसमें मिलेगा।
जी।
आप यूट्यूब पे हमारे साथ जुड़े और ये जो स्वास्थ्य का कारवां है, आदरणीय श्री गांधी जी के नेतृत्व में, सीएमएस कम्युनिटी रेडियो के नेतृत्व में, 90.4 मेगाहर्ट्ज़ के नेतृत्व में हम लोग इसको अनवरत जारी रख सके।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी के साथ सजीव फोन इन कार्यक्रम सेहत की बात डॉक्टर के साथ का आज का ये अंक यहीं पे समाप्त होता है। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।